Subscribe to our channel and hit the bell icon.
नमस्कार दोस्तों, Creo Parametric के लेक्चर में आपका स्वागत है। चलिए आज Creo Parametric में नया कमांड सीखेंगे दोस्तों। ओपन करते हैं फाइल को, एक एग्जिस्टिंग फाइल को ओपन करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज का जो हमारा कमांड रहेगा वो एप्लीकेशंस वाले टैब में यहाँ पे वेल्डिंग पे बेस्ड रहेगा दोस्तों, ठीक है। इस पर क्लिक करते हैं। आज हम लोग देखेंगे दोस्तों कैसे एक पार्ट्स को हम लोग वेल्डिंग प्रोवाइड करते हैं दोस्तों, ठीक है, और किसी सपोर्ट में वेल्डिंग करके उसे कैसे हम फिक्स करते हैं, ठीक है। तो कोई भी वेल्डिंग करने से पहले दोस्तों आपको उस वेल्ड का मटेरियल को डिफाइन करना पड़ेगा और जो आप वेल्डिंग कर रहे हैं उसका क्या Process रहेगा दोस्तों, ठीक है, उसको हम लोग सबसे पहले समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे चार तरह के जो भी वेल्डिंग दिए हुए हैं दोस्तों, ठीक है, ये वेल्डिंग करने से पहले आपको वेल्डिंग का मटेरियल और Process को डिफाइन करना पड़ता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम Weld Material में जाएंगे दोस्तों, क्लिक कीजिए इस पर, न्यू Weld Material पे क्लिक कीजिएगा और सबसे पहले एक नेम दे दीजिए इसको, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करते हैं, ठीक है, और यहाँ पे असाइन कर लेंगे इसको। क्या मटेरियल सेलेक्ट करना है दोस्तों, सपोज फेरस मटेरियल ले लेते हैं और ये लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे ओके कर लेते हैं। इसका रॉड का डाया कितना रहेगा, सपोज टेन दे देते हैं और लेंथ हम हंड्रेड रखते हैं, ठीक है, और इसको ओके कर लेते हैं। तो एक मटेरियल हम लोगों ने यहाँ पे डिफाइन कर लिया दोस्तों। अब सेकंड होता है Process. Process पे क्लिक कीजिए, न्यू पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे कर लीजिए डिफाइन, ठीक है। इस Process का स्पेसिफिकेशन नंबर हम देते हैं सपोज, ठीक है, और जो मशीन रहेगा वो यहाँ पे मैनुअल रहेगा या रोबोटिक, तो मैनुअल हम रखते हैं। ट्रीटमेंट टाइप कौन सा रहेगा, प्री हीटिंग कर लेते हैं। इसका फीड रेट, जो आप रॉड यहाँ पे फीड कीजिएगा वेल्डिंग का, उसका फीड रेट हो गया, ठीक है। उस रॉड का मैक्सिमम लेंथ हो गया, मिनिमम लेंथ अगर रखना है सपोज वन रख लीजिए और रूट ओपनिंग सपोज कर लीजिए जीरो पॉइंट फाइव मिनिमम और मैक्सिमम हंड्रेड कर लीजिए। यहाँ पे ओके कर लीजिए, ठीक है। इसको यहाँ पे जाइए, एडिट पे क्लिक कीजिए, ठीक है, और ये इसी के हिसाब से जैसे डिफिनेशन हम यहाँ पे डिफाइन किए, ये आपका पैरामीटर ऑटोमेटिक यहाँ पे सेट हो गया दोस्तों, ठीक है। इसको ओके कर लेते हैं। चलिए, तो अब दो चीज़ मेरा डिफाइन हो चुका है। अब अगला आता है प्रीफरेंस दोस्तों, ठीक है। प्रीफरेंस में क्या है दोस्तों, यहाँ जितना टाइप के आप वेल्डिंग पढ़िएगा, ठीक है, उसका एक ब्रीफ समरी दिया हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी आप पढ़िएगा, ठीक है, तो इसमें दो तरह के आपके स्टैंडर्ड सेट किए हुए हैं। सबसे पहले है A N S I, A N S I मतलब होता है अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट, और सेकंड है मेरा I S O. I S O का मतलब होता है दोस्तों इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन, ठीक है। ये दो टाइप का दिया गया है।
तो पहला जैसे सेलेक्ट कीजिएगा तो इसमें ये दो डाया दिखाएगा और सेकंड जब लीजिएगा तो इसमें ये ये वाला विड्थ दिखाता है। तो सबका अलग अलग अपना स्टैंडर्ड है दोस्तों। तो हम लोग ए एन एस I पे फोकस करते हैं, ठीक है। इस शेप को डिफाइन कर दिया गया। अगर फिलेट वेल्ड होगा तो इस तरह से बाय डिफ़ॉल्ट पैरामीटर ये रहेगा मेरा, इंटरमीडिएट रहेगा तो डिफ़ॉल्ट पैरामीटर ये रहेगा। ऑप्शंस दे दिया है इसमें। अगर आप पहले से ही प्री डिफाइन करना चाहते हैं फिलेट वाले वेल्डिंग में कौन सा मटेरियल होगा तो आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं, वो बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। एक तो यहाँ से कर सकते हैं, दूसरा जब हम फिलेट वेल्ड जब हम करेंगे दोस्तों तो उस टाइम में भी आपको ये सब डिफाइन करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो अच्छा हम उसी टाइम में डिफाइन करें, वो बेटर है। अपीयरेंस है, इस वेल्डिंग का कलर देने के लिए है दोस्तों, ठीक है, और इसका प्रॉपर्टी है, ठीक है। उसी तरह ग्रुप में चल जाइए, ये ग्रुप का स्पेसिफिकेशन हो जाएगा, प्लग का और स्लॉट का। ये सब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में जब ये सब पढ़ेंगे दोस्तों तो उसमें ये सब समझेंगे दोस्तों, ठीक है। फिलहाल इसको कुछ नहीं, ओके कर देते हैं यहाँ पे। बाय डिफॉल्ट हमको कुछ सेट नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट सेटअप है वेल्ड स्टैंडर्ड। आप किसी टाइम भी आप यहाँ पे ए एन एस I को चेंज कर सकते हैं I S O में दोस्तों, ठीक है। आप जैसे आप जरूरत के अनुसार उसको चेंज कर सकते हैं। इसको क्लोज कीजिए, यस कीजिए, ठीक है। अब welding material, welding process define हो गया दोस्तों। उसके बाद हम जाते हैं फिलेट वेल्ड में दोस्तों, ठीक है। सबसे पहला तो फिलेट वेल्ड में हम लोग जब वेल्डिंग करेंगे दोस्तों तो उसके लिए क्या आपको यहाँ पे देखिए सबसे पहले है सिंगल टाइप वेल्डिंग, ठीक है, और ये है डबल टाइप। तो हम पहले सिंगल टाइप में लेके चलते हैं और ये देखिए तीन ऑप्शन है यहाँ पे, डी, डी वन, डी टू और एंगल है। तो डी वाले केस में दोस्तों क्या होगा, जो आप Fillet Welding जब कीजिएगा तो उसमें दोनों का डायमेंशन जो है विड्थ और जो डाया है उसका वो दोनों सेम होगा, और डी वन डी टू में अलग अलग होगा, ठीक है। देखते हैं, सपोज ये है, साइड वन पे क्लिक करते हैं, सरफेस को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। साइड टू पे क्लिक करते हैं, सरफेस ये लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक बन चुका है यहाँ पे, ठीक है। और अब जाते हैं यहाँ पे ऑप्शंस में, ठीक है। इसका डाया हम सपोज टेन कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे सरफेस किया हुआ है तो देखिए एज अ सरफेस यहाँ पे वेल्डिंग हुआ है। लाइट कीजिएगा तो थोड़ा सा रहेगा लाइट टाइप का, देख रहे हैं एकदम छोटा सा हुआ है। और सॉलिड कीजिएगा तो एज अ सॉलिड आपका वेल्डिंग होगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ तक मटेरियल सेलेक्ट कर लीजिए और Process सेलेक्ट कर लीजिए। ये जो ऑल राउंड वेल्ड है ये व्यूइंग के लिए है आपका, देखने के लिए है दोस्तों, ठीक है। ये आप बाय ऑटोमेटिक ही सेलेक्ट करके रखिएगा, ठीक है। अगला आता है फिनिश, ग्राइंडिंग कर लीजिए और कॉन्टूर कॉन्वेक्स कर लीजिए। आप अपने जरूरत के अनुसार यहाँ पे सेट सेट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। वेल्ड सीक्वेंस नंबर दोस्तों, ये सीक्वेंस आईडी सपोज ये मेरा फर्स्ट वेल्डिंग है तो सीक्वेंस आईडी इसका वन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। इस पूरा ज्योमेट्री में मेरा पहला वेल्डिंग है, ठीक है। कीप आईडी इन सीक्वेंस पे क्लिक कर लीजिए। इस केस में क्या होता है सपोज दोस्तों, अगर आप सेकंड वेल्डिंग कहीं और कर रहे हैं, ठीक है, तो उसका सीक्वेंस आईडी हो जाएगा टू, फिर उसका थर्ड अगर कहीं करते हैं तो उसका सीक्वेंस आईडी थ्री हो जाएगा। मान लीजिए आप पहला इससे पिछला कहीं डिलीट कर देते हैं आईडी और यहाँ पे अनटिक करके रखते हैं तो उस केस में वो आईडी टू जो है हट जाएगा। देखते हैं आगे कैसे होता है।
सिंबल में चल जाइए, ठीक है। यहाँ पे देखिए तो इसका जो टेन है इसका डाया हो जाएगा आपको दोस्तों, ठीक है। ये 151.7 ये इसका लेंथ हो गया, वन इसका सीक्वेंस आईडी हो गया और टू इसका जो है वेल्डिंग का Process हो गया दोस्तों, ठीक है। और जी ग्राइंडिंग हम लोग करके रखे थे कॉन्वेक्स वाला, उसका सिंबल यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है। इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे सरफेस पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक कीजिए, ठीक है। तो ये इंडिकेट हो जाएगा सरफेस पे आपका, क्लियर है। चलिए ऑप्शंस में जाते हैं यहाँ पे और यहाँ पे ओके करते हैं। देखिए एक वेल्डिंग यहाँ पे बन चुका है, ठीक है। और यहाँ पे इसका स्पेसिफिकेशंस आपका दोस्तों यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। चलिए इस पर क्लिक करते हैं, एडिट में जाते हैं दोस्तों, ठीक है। और अब देखते हैं यहाँ पे डी वन डी टू करते हैं तो इस केस में देखिए दोनों को डिफाइन करना पड़ेगा। इसको टेन कर लेते हैं और इसको फिफ्टीन कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे डी वन डी टू दोनों चेंज हो गया दोस्तों। और यहाँ से बस ओके कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए टेन और फिफ्टीन, डी वन डी टू यहाँ पे डिफाइन हो गया, ठीक है। लेंथ आपका घट गया यहाँ से, ठीक है। फिर से एडिट में आते हैं, क्लियर है। उसी तरह एंगल वाला आगे हम लोग देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए सेट वन में जाइए, इस जॉइंट पे क्लिक कीजिए और यहाँ डिटेल्स पे क्लिक कीजिए दोस्तों, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि जो इसका जो लेंथ है वेल्डिंग का आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। ब्लाइंड पे क्लिक कीजिए और यहाँ ब्लाइंड पे क्लिक कीजिए, ठीक है। सपोज कम करना है, यहाँ से कम कर लीजिए, ठीक है। या अप टू सरफेस रखना है सेलेक्टेड, बस आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए, अप टू इन तक चला जाएगा दोस्तों, ठीक है। बस यहाँ पे ओके कर लीजिए। देखिए वेल्डिंग उस हिसाब से अपना यहाँ पे एडजस्ट हो गया, ठीक है। इसको बाय डिफ़ॉल्ट रिस्टोर करना है तो इसको सेलेक्ट करके रिस्टोर डिफ़ॉल्ट कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ से भी ऑप्शंस को आप सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए फिर से ऑप्शंस में जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। आईडी सीक्वेंस पे टिक मार के आप रखते हैं दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे ओके कर लेते हैं। चलिए अभी आते फिर से लेते हैं फिलेट, इस बार करते हैं सिमेट्रिक वाला, ठीक है। इसमें एरो साइड आ जाएगा और अदर साइड आ जाएगा, ठीक है। सरफेस को सेलेक्ट करते हैं, फर्स्ट सरफेस, सेकंड सरफेस, ठीक है। उसका अदर साइड में फर्स्ट सरफेस, फर्स्ट सरफेस और सेकंड सरफेस, ठीक है। और यहाँ पे इसको सॉलिड कर लीजिए, इसको टेन कर लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये सिमेट्रिक बन चुका, यहाँ से क्लियर है, कोई दिक्कत। यहाँ पे फिनिशिंग कर लीजिए चिपिंग और इसको कर लीजिए फ्लैट, ठीक है, ये नॉर्मल सिमेट्रिक के लिए हो गया और यहाँ से जस्ट आप यहाँ पे ओके कर लीजिए। ठीक है, इसी तरह सिंबल भी यहाँ पे आ गया दोस्तों। ठीक है, इसको सिंबल को अभी हाइड कर लेते हैं। चलिए अगला मेरा यहाँ पे आता है फिलेट वेल्ड। ठीक है, और इस बार हम किसी एंगल पे प्रोवाइड करेंगे, सपोज एंगल लेते हैं और इस केस में सेलेक्ट साइज वन, इस केस में एज को आपको डिफाइन करना पड़ेगा। सपोज ये एज लेते हैं और सरफेस टू ये लेते हैं। देखिए तो यहाँ पे देखिए ये कंप्लीट सरफेस पे आपका यहाँ पे वेल्ड करने देगा दोस्तों। ठीक है, वेल्ड का एंगल डिफाइन करना पड़ेगा यहाँ पे दोस्तों, सपोज थ्री डिग्री लेते हैं। ठीक है, और यहाँ पे क्या करते हैं, थोड़ा सा इसका लेंथ को जो है हम यहाँ पे कम कर लेते हैं, इसको सॉलिड या लाइट, ठीक है, जिसमें आपको चेक कर लेते हैं। तो इस केस में जब भी एंगल पे लीजिएगा दोस्तों तो इस केस में आपको सिर्फ सरफेस वाला ऑप्शन रखना पड़ेगा दोस्तों। ठीक है, आईडी सीक्वेंस पे रख लेते हैं। चलिए सिंबल आपका हो गया ये वाला सिंबल, यहाँ तक क्लियर है और डिटेल में ये रहेगा। ओके करते हैं इसको दोस्तों। चलिए और यहाँ से जस्ट आप ओके कर लीजिए। तो एक ये वेल्ड मेरा प्रोवाइड हो चुका है यहाँ से, देखिए। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर से फिलेट वेल्ड लेते हैं और इस बार जो शेप लेते हैं यहाँ पे हम ये वाला सर्कुलर पार्ट लेते हैं। ठीक है, पहला सरफेस लेते हैं ये और सेकंड सरफेस ये वाला लेते हैं। सिंबल में जाते हैं, सॉलिड करते हैं। ठीक है, इसको करते हैं फाइव। देखिए कंप्लीट यहाँ पे सॉलिड जो है थ्रू आउट आपका जो राउंड पार्ट है यहाँ पे वेल्ड हो चुका है दोस्तों। ठीक है, सीक्वेंस आईडी को कीप कीजिए। ठीक है, मटेरियल को डिफाइन कर लीजिए यहाँ पे। ठीक है, और यहाँ जस्ट आप ओके कर लीजिए। ठीक है, देखिए तो यहाँ पे ये भी सिंबल हो गया आपका, यहाँ पे होल का हो गया आपका, देख रहे हैं यहाँ पे एरो मार्क, डेप्थ हो गया, डाया हो गया, और ये फोर नंबर जो है इसका सीक्वेंस आईडी है दोस्तों। ठीक है, टू थ्री और ये फर्स्ट नंबर है। ठीक है, अब सपोज क्या करते हैं, इसको एक को हम डिलीट करते हैं। देखिए यहाँ पे टू ई जीरो वन, इसमें हम क्या है इस Process को, वेल्डिंग Process को डिफाइन किए हुए हैं इसलिए दिखा रहा है, इसमें हम डिफाइन नहीं किए थे दोस्तों। ठीक है, इसलिए नहीं दिखा रहा। सपोज इसको एडिट करते हैं और यहाँ पे वेल्डिंग Process को भी डिफाइन कर देते हैं। अभी देखिए यहाँ पे आ गया। ठीक है, अब क्या करते हैं दोस्तों, सीक्वेंस आईडी था सब में हम दिए हुए थे, सपोज एक को डिलीट करते हैं, ये वाला को, ये थ्री नंबर है और इसको रिजनरेट करते हैं। ठीक है, तो ये पहला, दूसरा और ये चौथा नंबर है दोस्तों, देख रहे हैं। ठीक है, अब अगर हम सीक्वेंस आईडी को अनटिक करके सपोज रखते हैं, ठीक है, सेकेंड वाला पे क्लिक करते हैं और इसको क्या कीजिए, सीक्वेंस आईडी, ठीक है, अनटिक ही है और इस पे क्लिक करते हैं, सीक्वेंस आईडी को अनटिक कर लेते हैं, ओके करते हैं। देखिए ऑटोमेटिक ये थ्री हो गया, तो वो डिलीट वाला जो पार्ट था वो उसको काउंट नहीं किया दोस्तों। ठीक है, यही इम्प्लीकेशंस है उसका सीक्वेंस आईडी का दोस्तों। ठीक है, अब इस सर्कुलर में आते हैं, एडिट करते हैं, और इस बार देखते हैं ये सब वाला पार्ट लेते हैं दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे जो सबसे पहले है इसका लाइन वेट जो है ट्रेजेक्ट्री का, उसको कैलकुलेट करने के लिए है, तो ये हम लोग ऑटोमेटिक ही रखते हैं दोस्तों, ठीक है। वो कितना मटेरियल फिल करेगा उसका वॉल्यूम कैलकुलेट करता है ये सब, ठीक है। तो इसको आप बाय डिफॉल्ट रखिए। ये इस पर क्लिक कीजिएगा तो ये होता है दोस्तों इंटरमीडिएट वेल्डिंग के लिए होता है। आप कंप्लीट वेल्डिंग नहीं करके सिर्फ आप कहीं कहीं पे पॉइंट पे वेल्डिंग कीजिएगा तो उसके लिए होता है, ठीक है। इसका जो लेंथ है वन रखें, इसको सपोज टू कर लीजिए, तो देखिए इसका जो ये है डाया वाला पार्ट ये इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। फोर है, इसको फाइव कर लीजिए तो इंक्रीज हो जाएगा दोस्तों। तो ये नंबर यहाँ से एडजस्ट होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए दो ऑप्शंस है, एक है सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस, इस होल का ये जो पार्ट है इसका इस सेंटर से लेके इस तक का डिस्टेंस, और एक है यहाँ फेस टू फेस डिस्टेंस, ठीक है। और यहाँ से अगर आप नंबर नहीं डिफाइन करके डिस्टेंस फिट करना चाहते हैं तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए और डिस्टेंस यहाँ से सपोज थर्टी रख लीजिए, तो डिस्टेंस आपका यहाँ पे वेरी करेगा, ठीक है। चलिए इस पर क्लिक कीजिए यहाँ से, तो इस केस में यहाँ पे आप कितना एंगल तक ये रहेगा उसको आप डिफाइन कर सकते हैं। सपोज ट्वेंटी कर लेते हैं तो ट्वेंटी एंगल तक प्रोजेक्ट रहेगा। इसको हंड्रेड कर लीजिए, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। तो ये इंटरमीडिएट वेल्डिंग के लिए होता है दोस्तों। चलिए यहाँ से ओके कर लीजिए। सेम यही इंटरमीडिएट वाला वेल्डिंग आप इस पर भी अप्लाई कर सकते हैं। सपोज फर्स्ट वाला पे लीजिए, एडिट कीजिए और यहाँ पे इंटरमीडिएट पे क्लिक कीजिए, ठीक है। पूरा थ्रू आउट लेंथ आपका रहेगा और इसको फाइव कर लीजिए। इसको डिस्टेंस बढ़ाना है, थ्री करना है, थ्री कर लीजिए, ठीक है। और इसको सेंटर टू सेंटर कर लीजिए। देखिए आपका यहाँ पे बढ़ चुका है और यहाँ जस्ट ओके कर लीजिए, ठीक है। तो ये एक वेल्डिंग था। एक दूसरा दोस्तों क्या है, यहाँ पे देखिए वेल्डिंग मेरा ये सरफेस के बीच में देखिए यहाँ पे गैप है। सपोज इसको सेलेक्ट करते हैं और हम ये वाला फेस लेते हैं और सेकंड फेस हम लेते हैं ये वाला। तो देखिए यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, वेल्डिंग का जो वैल्यू है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा। देख रहे हैं यहाँ पे ये वाला फेस को दोस्तों बीच में जो गैप है उसको हाइड कर दिया, ठीक है, और ऑटोमेटिक वेल्डिंग कंप्लीट पूरा थ्रू आउट लेंथ आपका चला गया दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। कीप सीक्वेंस आईडी पे क्लिक कर लीजिए, ठीक है। अच्छा प्रैक्टिस है वो दोस्तों, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। चलिए बस यहाँ पे जस्ट आप ओके कर लीजिए। यहाँ से वेल्डिंग ये बन चुका है दोस्तों, ठीक है। चलिए तो होप ये जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों आपको वेल्डिंग वाला यहाँ पे क्लियर हो गया होगा दोस्तों। नेक्स्ट आने वाले लेक्चर में ये सबको हम लोग एक करके बढ़ेंगे दोस्तों, ठीक है। होप ये जो कॉन्सेप्ट है वेल्डिंग का दोस्तों आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा दोस्तों, ठीक है। बस आप ध्यान रखिए एक, एक तरह से एज अ सिंबॉलिक रिप्रेजेंट है दोस्तों, ठीक है। एक्चुअल सिंबल जब आप मटेरियल फील्ड में जब कीजिएगा तो उस टाइम में ये जरूरी नहीं कि ऐसी सिंबल में आपका वो वेल्डिंग होगा, ठीक है। ये एक तरह से रिप्रेजेंट कर रहा है दोस्तों, ठीक है, कि यहाँ पे इस तरह का वेल्डिंग किया हुआ है, ठीक है। एक्चुअल में वेल्डिंग कैसा होता है वो आप प्रैक्टिकली देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए दोस्तों अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे दोस्तों, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।